हेलो दोस्तों, मैं हूं परविंदर और आज की इस video में मैं आपको बताऊंगा कि आप Instagram account के बेसिस के ऊपर कैसे Facebook Ads के लिए custom audience क्रिएट कर सकते हैं। तो चलिए बिना देरी के आज की video को शुरू करते हैं। video को स्टार्ट करने से पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ऐसे ही हेल्पफुल वीडियोज़ देखने के लिए। तो चलिए इस video की हम शुरुआत करते हैं। इससे पहले मैंने ऑलरेडी काफ़ी सारे audience टारगेटिंग को लेके वीडियोस बना रखे हैं, custom audience को लेके भी काफ़ी सारे वीडियोस बना रखे हैं। तो इन दो प्लेलिस्ट की जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर मिलेगा। इन वीडियोस के अंदर मैंने बताया है कि कंपटीटर की audience को आप कैसे टारगेट कर सकते हैं, नैरो audience क्या होती है, बिजनेस ओनर को कैसे टारगेट करेंगे, पेरेंट्स को कैसे टारगेट करेंगे, फेसबुक ग्रुप्स को कैसे टारगेट करेंगे। काफ़ी सारे अलग अलग तरह के टिप्स इसके अंदर है। इसी के साथ जो अलग अलग तरह की custom audiences हैं उनकी जो वीडियोस हैं स्पेसिफिक और उनके लिए क्या स्ट्रेटजी है, कैसे वो यूज़ हो सकती हैं, उनके बारे में भी मैंने बात की है। तो उन दोनों प्लेलिस्ट के जो लिंक हैं वो आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर मिलेंगे, उनको आप ज़रूर चेकआउट कीजिएगा। तो चलिए आज के video के ऊपर हम आते हैं। Instagram account के बेसिस के ऊपर आप audience कैसे बना सकते हैं। हम मान लेते हैं कि आपके पास में कोई Instagram account है और उसके बेसिस के ऊपर आप audience क्रिएट करना चाहते हैं। आप इंस्टाग्राम के ऊपर पोस्ट डालते हैं, आपका कोई पोस्ट वायरल हो जाती है या फिर कोई इंस्टाग्राम के ऊपर आपके बहुत सारे फॉलोअर हैं और उन फॉलोअर को आप दोबारा से ऐड दिखाना चाहते हैं, यानी कि जो भी आपके जेन्युइन फॉलोअर हैं उनको आप ऐड दिखा के कुछ चीज़ें सेल करना चाहते हैं, कोई सर्विसेज सेल करना चाहते हैं, फिर जो भी आपका पर्पज़ है उस audience को आप यूज़ करना चाहते हैं, जो आपके इंस्टाग्राम पेज के ऊपर जो audience है उसको आप यूज़ करना चाहते हैं। इसी के साथ आप जो दूसरे इंस्टाग्राम पेजेस हैं उनसे भी आप बात कर सकते हैं और अपने बिजनेस शूट के अंदर और फेसबुक ऐड से कनेक्ट करके उसको भी, उसकी भी आप audience बना सकते हैं। सिंपल जैसे आपके, आप अपने पेज के लिए बनाएंगे तो ऐसे अगर पेजेस हैं और वो आपको अपनी एक्सेस देने के लिए एग्री हो जाते हैं तो आप उनकी भी audience बना सकते हैं, या फिर आप उनको बोल सकते हैं कि वो आपके बिहाफ के ऊपर अपने बिजनेस मैनेजर के अंदर ही audience बना लें और उस audience को आपके साथ में शेयर कर दें। तो चलिए सबसे पहले आपको यहाँ पर इन तीन लाइंस के ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद में audience का ऑप्शन आपको यहाँ पर दिखाई देगा। अगर यहाँ पर नहीं है तो आपको स्क्रॉल करना है और एडवर्टाइज के अंदर आपको audience का ऑप्शन अवेलेबल मिलेगा। जैसे हम इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर हमारा कुछ इस टाइप का स्क्रीन आपको दिखाई देगी। क्रिएट audience के ऊपर आपको क्लिक करना है, custom audience के ऊपर आना है। जैसे हम custom audience के ऊपर आएंगे तो यहाँ पर आपको Instagram account चूज़ करना है। जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं Instagram account हम चूज़ करेंगे, नेक्स्ट के ऊपर जाएंगे। जैसे ही हम नेक्स्ट के ऊपर आएंगे तो यहाँ पर आपको अब अपना Instagram account सबसे ऊपर चूज़ करना है। यहाँ पर ये हमारा लोड हो रहा है। उसके बाद में आपको इवेंट चूज़ करना है, यानी कि कौन से इवेंट के ऊपर आप लोगों को टारगेट करना चाहते हैं। Everyone who engaged with this professional account, यानी कि कोई भी हो, चाहे उसने पोस्ट लाइक किया हो, चाहे कमेंट किया हो, या फिर उसने कुछ भी हमारे पेज को फॉलो किया है, यानी कि जो भी उसने एक्शन लिया है उन सभी को हम टारगेट करेंगे।
अलग अलग एक्शन आप यहाँ पर देख सकते हैं। इसी के साथ जिन्होंने हमारी प्रोफाइल को विजिट किया है ऐसे लोगों को हम टारगेट कर सकते हैं, और ऐसे लोग जिन्होंने हमारी पोस्ट या फिर ऐड के साथ में इंगेज किया है, या फिर जिन ऐसे लोग जिन्होंने हमारे प्रोफेशनल अकाउंट को मैसेज भेजा है तो उनको भी हम रिटारगेट कर सकते हैं, या फिर हमारी पोस्ट को जिन्होंने या फिर ऐड को जिन्होंने सेव किया है उनको भी हम रिटारगेट कर सकते हैं। उनकी भी हम एक ऑडियंस बना सकते हैं और उस ऑडियंस को हम ऐड चला सकते हैं उस ऑडियंस के लिए। ऐसे लोगों को भी हम टारगेट कर सकते हैं जो हमारे फॉलोइंग, जो हमारे प्रोफेशनल अकाउंट को फॉलो करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर मैं अकाउंट चूज़ करता हूँ और यहाँ पर मैंने अपना अकाउंट चूज़ किया। रिटेंशन का वही सेम मीनिंग है, जिन्होंने जो ऐड के साथ में या फिर हमारी जो इंस्टाग्राम प्रोफाइल है उसके साथ में इंगेज किया, यानी कि उस दिन से लेकर जब उस उन्होंने इंगेज किया था और उससे लेकर 360 दिन के 365 दिन के अंदर वो हमारी ऑडियंस के अंदर इंक्लूड रहेंगे। जैसा कि आप यहाँ पर डेफिनेशन देख सकते हैं, the number the number of days accounts will remain in your audience after they engage with your content, यानी कि हमारे कंटेंट के साथ में जब भी वो इंगेज करते हैं उसके तीन सौ पैंसठ दिन तक वो हमारी ऑडियंस के अंदर रहेंगे। उसके बाद में आप यहाँ पर कंडीशन लगा सकते हैं, इंक्लूड मोर पीपल, एक्सक्लूड कर सकते हैं। जैसे कि मान लीजिए ऐसे लोग जिन्होंने हमारी प्रोफाइल को विजिट किया, जैसे कि ये वाला है, जिन्होंने हमारी प्रोफाइल को विजिट किया, इसमें से हम एक्सक्लूड कर देते हैं ऐसे लोगों को जिन्होंने हमारी प्रोफाइल को ऑलरेडी फॉलो कर रखा है। तो यहाँ पर मैं चूज़ करता हूँ और ये देखिए ऐसे लोग। तो अब यहाँ पर क्या है कि सिर्फ और सिर्फ वो लोग हैं जिन्होंने हमारी प्रोफाइल को विजिट तो किया है लेकिन उन्होंने फॉलो नहीं किया। तो ऐसे लोगों को हम ऐड रन करके दोबारा से फॉलो करने के लिए उनसे हम रिक्वेस्ट कर सकते हैं। फिर ऐड के अंदर हम इस टाइप की ऐड हम रन कर सकते हैं जिससे कि हमारे फॉलोअर इंक्रीज होंगे। तो यहाँ पर कुछ एरर है तो फ़िलहाल के लिए मैं इसको कट कर देता हूँ। आप इस चीज़ को आप रीड कर लीजिएगा। और दूसरा कोई कंडीशन हम यहाँ पर अप्लाई करते हैं, जैसे कि who engaged visited, who engaged, जिन्होंने हमें मैसेज भेजा है उनको हम एक्सक्लूड कर देंगे, यानी कि जिन्होंने हमारी प्रोफाइल को विजिट तो किया है लेकिन मैसेज नहीं भेजा। अब यहाँ पर वैसी ऑडियंस हम यहाँ पर टारगेट कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं ये कॉम्प्लिकेटेड थोड़ी सी इन सभी चीज़ों को मैं रिमूव कर दूंगा। इंक्लूड भी कर सकते हैं हम अलग अलग तरह की ऑडियंसेस को, जैसे कि मान लीजिए आप दो तीन पेजेस को लेके एक ऑडियंस बनाना चाहते हैं तो यहाँ पर आप इंक्लूड करेंगे, दूसरा पेज आप सेलेक्ट कर लेंगे, तीसरा पेज आप सेलेक्ट कर लेंगे, तो ऐसे ही करके आप ऑडियंस बना सकते हैं। अब यहाँ पर हमने ऑडियंस का हम नाम डालना है तो यहाँ पर मैं नेम डाल देता हूँ ऑडियंस का।
My Blog Mantra, यहाँ पर डिस्क्रिप्शन ये सिर्फ आपके लिए है और उसके बाद में आपको क्रिएट ऑडियंस के ऊपर क्लिक करना है। जैसे हम क्रिएट ऑडियंस के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर जो हमारी ऑडियंस है वो यहाँ पर बन जाएगी। इसके साथ में अब हमें नेक्स्ट स्टेप दिखाई देते हैं कि हम क्या कर सकते हैं। एक इसी ऑडियंस के हम लुकलाइक ऑडियंस क्रिएट कर सकते हैं, ऐड बना सकते हैं या फिर कोई दूसरी custom audience क्रिएट कर सकते हैं। इसके ऊपर हम डन के ऊपर जाते हैं और ये जो हमारी ऑडियंस है ये यहाँ पर आ चुकी है। इसका आप यूज़ कर सकते हैं। इस ऑडियंस के लिए आप ऐड रन कर सकते हैं। जब भी आप नॉर्मल ऐड रन करेंगे तो वहाँ पर आप इस ऑडियंस को सेलेक्ट कर लेंगे। तो मुझे उम्मीद है आपको सारी चीज़ें समझ में आई होंगी। अगर आप custom audiences के बारे में और ज़्यादा डिटेल के अंदर जानना चाहते हैं तो दो प्लेलिस्ट मैं आपको रिकमेंड करूंगा जिनका यूज़, जिनका, जिनकी हेल्प से आप काफ़ी सारी नई चीज़ें सीख पाएंगे। एक तो हमारी है Facebook Ads की, फेसबुक ऑडियंस टारगेटिंग की जो प्लेलिस्ट है, इसको आप ज़रूर चेकआउट कीजिएगा। और दूसरी हमारी है जो Facebook custom audience की प्लेलिस्ट है, उसको आप ज़रूर चेकआउट कीजिएगा। ऐसी ही हेल्पफुल वीडियोज़ के लिए आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियोज़ के अंदर, तब तक के लिए धन्यवाद।